इस video में sugam vigyan का थ्री चैप्टर नंबर थ्री का यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न देखेंगे, जिसके लिए आप लोग काफ़ी कमेंट कर रहे थे। तो दोस्तों स्वागत है आपसे मेरे चैनल Rk math solution मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। यहाँ पे दीर्घ नंबर उत्तर इसमें सिर्फ चार क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पे बोल रहा है पहला में संश्लेषित तंतु से क्या समझते हैं, दो संश्लेषित तंतुओं के नाम तथा प्रत्येक के तीन तीन उपयोग बताएं। इस चैप्टर का नाम ही था संश्लेषित तंतु और plastic, है ना, synthesis synthesis fibre and plastic. तो हमने इसके बारे में पढ़ा भी है और अच्छे से पीछे जो भी question answer था उसको देखा था, ठीक है। इसके जो अगला जो चैप्टर है उसका सिर्फ question answer चाहिए तो वहाँ पे हम लोग सिर्फ question answer ही देखेंगे, वहीं पे जो भी बताना होगा डिटेल्स वो बताएंगे साथ में question answer, ठीक है। इसके लिए आपको कमेंट यहाँ पे लाइक कमेंट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे इसका आंसर क्या होगा कि पहले तो क्या समझते हैं संश्लेषित तंतु से, तो जो तंतु रासायनिक पदार्थों से निर्मित किए जाते हैं उन्हें संश्लेषित तंतु कहते हैं, ठीक है। सिंपल सी बात है, जो रासायनिक से बनता है, जैसे यहाँ पे हम लोग देखते हैं केमिकल से बनता है इस तरह से, ठीक है, इस तरह से श्रृंखला बनाकर बनता है लंबा, जैसे बहुलक हमने पढ़ा था, ठीक है। ये केमिकल से बनता है। जैसे रेयॉन की बात करें तो लकड़ी के लकड़ी को बहुत सारे लकड़ी को उसको रसायन में मिलाकर उसको घोल से बनाया जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से बनता है। तो हम लोग बहुत इस मतलब इसको पढ़े अच्छे से, ठीक है। यहाँ पे दो संस दो संश्लेषित तंतु तथा प्रत्येक के तीन तीन उपयोग इस प्रकार है, ठीक है। दो संश्लेषित, तो पहला यहाँ पे हमने नायलॉन लिखा है, दूसरा रेयॉन है, ठीक है। नायलॉन है इसका उपयोग, तो तीन उपयोग भी पूछ रहा है, तो इसका हम लोग उपयोग भी साथ में यहाँ पे, जैसे कि यहाँ पे पहला यहाँ पे लिखा हुआ है, इसलिए आपको रोमन अंक में इस तरह से एक भी लिख सकते हैं या तो ए लिख सकते हैं, ठीक है, या तो का भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे पहला में आपका है पहनने के कपड़े बनाने में, ठीक है, नायलॉन का उपयोग होता है। मछली पकड़ने की जाली बनाने में, क्योंकि ये काफ़ी मजबूत होता है, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे इस मछली पकड़ने के जाली बनाने में भी होता है क्योंकि ये काफ़ी मजबूत होता है। आपने जैसे देखा हम लोग यहाँ पे इस्पात से भी ये ज़्यादा मजबूत होता है, इस पे इस्पात के तार से भी। इसका उपयोग टूथ ब्रश बनाने में भी होता है, जो आपने जिससे हम लोग मुँह रगड़ते हैं उसमें भी इसका उपयोग होता है। और भी उपयोग होता है जैसे पैराशूट वगैरह बनाने में, ठीक है। तो यहाँ पे रस्सी बनाने में जैसे रियान हो गया, ठीक है, रियान का रियान यहाँ पे इस तरह से लिखाता है रियान, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे सुधार कर लीजिएगा जो भी होगा। तो यहाँ पे बोल रहा है रियान दूसरा नंबर हो गया, सिंथेसिस रेशा हो गया, ठीक है। उपयोग इसका हो गया वस्त्र बनाने में, इसका रियान को वस्त्र बिस्तर के चादर बनाने में और कालीन बनाने में, ये सब हम लोग पढ़े हैं, ठीक है। इसका फिगर भी हम लोग दिए थे।
अब अगला नंबर क्वेश्चन है आपका कि नायलॉन के मुख्य उपयोग बताएं, प्रयोग द्वारा दर्शाएं कि नायलॉन धागा इस्पात के तार से भी सबल होता है, मतलब कि इस्पात के तार से भी मजबूत होता है, ऐसा प्रयोग द्वारा दर्शाना। पहले यहाँ पे पूछ रहा है उपयोग बताएं, तो नायलॉन का मुख्य उपयोग रस्सियाँ, टूथब्रश, वस्त्रों, मो-, मोजो इत्यादि में होता है, ठीक है, इसका उपयोग हो गया। अब यहाँ पे पूर्ण विराम देने के बाद नायलॉन धागा इस्पात के तार से भी अधिक सबल होता है, इसे दर्शाने के लिए यहाँ प्रयोग कर सकते हैं, तो यहाँ पे प्रयोग करेंगे। इसके लिए एक शिकंजा सहित, यहाँ पे हम लोग इसका सबसे पहले बात की तो वहाँ पे हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं लौह स्तंभ के शिकंजे से लटकता हुआ धागा, ये आपका लौह स्तंभ है और उससे जो शिकंजा है ये आपका लंबा से, इससे लटकता हुआ धागा, ठीक है। तो यहाँ पे इसी से प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग एक नायलॉन लेंगे, क्योंकि नायलॉन दर्शाना है कि नायलॉन से इस्पात जो होता है कमज़ोर होता है, यानी नायलॉन सबसे मजबूत होता है। तो एक बार हम लोग यहाँ पे अब करके तो देख नहीं रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, हम लोग जब लिखना है यहाँ पे हम लोग के पास ऐसा कुछ व्यवस्था नहीं कि हम लोग करके दिखाएं, ठीक है, या फिर आप भी नहीं कर सकते। तो यहाँ पे हम लोग सिंपली मन से लिखेंगे, क्योंकि वो बोल रहा है क्वेश्चन में क्या कि आपको दर्शाना है नायलॉन मजबूत होता है। तो सबसे पहले एक मतलब उसमें लिखेंगे इस टाइप से कि एक एक नायलॉन का धागा लिया, ठीक है, और उस पर बारी बारी से बाट रखता गया, ठीक है। जिस तरह से यहाँ पे बाट रखा हुआ है, ये पल रहा है तो इसमें बाट रखा जा रहा है, जब तक रखा जाएगा तब तक ये टूट ना जाए, ठीक है। और जितना भी ये टूट जाता है उसको भार को नोट कर लेना है, ठीक है, नोट करना है कि वो कितने भार में टूटा। उसके बाद में इसी तरह से जिस तरह से नायलॉन का प्रयोग किए उसी तरह से एक इस्पात का तार लेंगे और उससे में भी वही क्रिया करेंगे, आपका बारी बारी से बाट रखते जाना है, इसका जो आवश्यक भार होगा उसको नोट कर लेंगे। और जब इस्पात से मजबूत होता है नायलॉन तो ये पक्का है कि जो नायलॉन का टूटने का जो भार होगा वो इस्पात से ज़्यादा होगा, तो क्योंकि वो मजबूत है तो वो ज़्यादा भार में टूटा होगा, तो लास्ट में हम यही लिख देंगे, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे। तो यहाँ पे हमने एक शिकंजा सहित लौह स्तंभ लिया, ठीक है, लगभग साठ मीटर लंबा नायलॉन धागा लिया तथा उसे स्तंभ के शिकंजे से इस प्रकार बांधते हैं, हमने देखा पीछे कि वह स्वतंत्र रूप से घूम सकता है, जो रस्सी होगा वो घूम सकता है। इसके स्वतंत्र सिरे से एक पल्ला लटका दिया, मतलब जो पल्ला नीचे जिस पर बाट रखेंगे वो लटका दिया ताकि इस पर बाट रखी जा सके, ठीक है। पलड़े पर एक एक करके बाट तब तक रखें जब तक जब तक कि धागा जो है वो टूट ना जाए, ठीक है। धागा को तोड़ने के लिए आवश्यक भार नोट कर लिया कर लिया, ठीक है, जैसे मतलब कि हम खुद कर रहे हैं इस तरह से लिखना है, ठीक है। और ये एकदम सिंपली है, आपका मन में अपना सोच लेना, उस तरह से कहानी की तरह इसको याद कर लेना। अब इस्पात के समान लंबाई और करीब करीब उतना ही समान मोटाई के धागों के साथ प्रयोग को फिर से दोहराना है, जिससे है ना। अब यहाँ पे इस्पात के इस्पात अब लेना है, ठीक है, उसमें यहाँ पे दोहराएं जिससे पता चलता है कि नायलॉन को तोड़ने के लिए आवश्यक भार, अब ये जो प्रयोग किए इसे क्या पता चला, क्योंकि ये जो है कम भार में टूट गया होगा, ठीक है। तो प्रयोग को दोहराएं जिससे पता चलता है कि नायलॉन का तोड़ने के लिए आवश्यक भार जो है वो इस्पात को तोड़ने के लिए आवश्यक भार से ज़्यादा है, या फिर आप ऐसे लिख सकते हैं कि नायलॉन के तोड़ने के लिए आवश्यक भार, या फिर यहाँ पे इस्पात का तोड़ने के लिए आवश्यक भार नायलॉन के भार से कम है, ऐसा भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ज़्यादा है, इसका मतलब ये हुआ कि जो नायलॉन है वो ज़्यादा भार में टूटता, मतलब ये मजबूत होगा। इससे पता चलता है कि नायलॉन धागा इस्पात के तार से अधिक सबल होता है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। ये क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा हो गया, ठीक है, तो इसी तरह से ही होगा। अब यहाँ पे दीर्घ, यहाँ पे तीसरा नंबर क्वेश्चन कर रहा है संश्लेषित तंतुओं से क्या क्या लाभ है। तो जो भी संश्लेषित तंतुओं से लाभ भी होता है हानि भी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे सिर्फ लाभ लिखना है और विस्तार से इसको चर्चा करना है। तो उत्तर है कि संश्लेषित तंतुओं से कई लाभ है, ठीक है। संश्लेषित तंतुएं सरलता से उपयोग में आने वाले, सबल मजबूत भी होते हैं, अपेक्षाकृत कम खर्चीले भी होते हैं, ठीक है, आकर्षक भी होते हैं और डिजाइनों में उपलब्ध तथा कम देखभाल चाहने वाले होते हैं। आकर्षक डिजाइनों में उपलब्ध तथा कम देखभाल चाहने वाले होते हैं, मतलब इसको इतना देखभाल जैसे कि आयरन वगैरह का इसको ज़रूरत नहीं होता है। यह धोने पर शीघ्र सूख जाते हैं, सूख भी जाता है, ठीक है। यूना ये क्या है, ये चून होगा, ठीक है, यहाँ पे चून होगा, चूनन, यहाँ पे चू लिखना है, ठीक है। चूनन प्रतिरोधी मतलब जो चून पड़ता है, लकीर पड़ता है कपड़े में, उसका प्रतिरोधी होता है, मतलब उस पर नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। चूनन प्रतिरोधी होने के कारण धोने पर यह यह नहीं सिकुड़ते हैं, अतः इन पर प्रेस करने की भी आवश्यकता नहीं होती है। तो ये आपका लाभ था, ठीक है। और अगला जो चैप्टर आपका धातु अधातु है, तो इसके बारे में question answer ही है, तो आप कमेंट और लाइक कीजिएगा तो तुरंत हम उस पर वीडियो बना देंगे, ठीक है। और चैनल पर नया तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि चौथा नंबर plastic क्या है, उसके बारे में बताना। plastic क्या है, तो एक मानव निर्मित पदार्थ ही है, ठीक है। दो उष्मा दृढ़ plastic हमने देखा, एक उष्मा उष्मा सुघाटी होता है जिसको हम लोग थर्मो plastic कहते हैं, एक थर्मोसेटिंग इसको बोलते हैं, ठीक है, इंग्लिश में। तो वही वर्ड का यूज ऐसे ज़्यादा होगा, ठीक है। यहाँ पे था उष्मा दृढ़ का हमने पीछे देखा था, एक मेलामाइल होता है और एक बेकेलाइट होता है, बेकेलाइट और मेलामाइल। अब जो उष्मा दृढ़ है वो काफ़ी मजबूत होता है, ठीक है। तो इसका उपयोग जो होता है उष्मा दृढ़, अब यहाँ पे देखते हैं, ठीक है। उदाहरण दें और उदाहरण देना उपयोग को विस्तृत में लिखना है। तो उत्तर आपका plastic मानव निर्मित पदार्थ है, ठीक है। क्या है, तो plastic एक मानव निर्मित पदार्थ है। यह दो प्रकार के होते हैं, पहला थर्मोप्लास्टिक, जैसा कि आप लोग जानते हैं इसको उष्मा उष्मा सुघाटी, यहाँ पे टाइपिंग नहीं हो रहा था इसलिए इसमें थर्मोप्लास्टिक लिखा, और थर्मोसेटिंग plastic, यानी थर्मोसेटिंग plastic को हम ऊष्मा दृढ़ plastic बोल सकते हैं, यहाँ पे उसी को हम लोग थर्मोसेटिंग plastic बोलते हैं। तो इसको, ठीक है, थर्मोसेटिंग plastic को थर्मोसेट भी कहते हैं। तो ये दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन, थर्मोसेटिंग, थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग, ब्रैकेट में या फिर ऊष्मा दृढ़ भी आप लिख सकते हो, ऊष्मा दृढ़, ठीक है। यहाँ पे थर्मोसेटिंग plastic को थर्मोसेट्स भी कहते हैं, ठीक है। थर्मोसेट plastic, thermoset, thermosetting plastic को थर्मोसेट्स भी कहते हैं। इसके दो उदाहरण बेकेलाइट और मे-, मेलामाइन है। बेकेलाइट का उपयोग जो होता है वो विद्युत प्लग, जो देखें विद्युत प्लग होता है, स्विच होता है, टेलीफोन उपकरण के जो बाहरी ढांचे होते हैं एवं बिजली के अन्य सामान बनाने के साथ साथ घरेलू बर्तनों का हत्था, जो हाथ पकड़ने वाले से कुकर के कुकर पकड़ने वाले जो plastic होता है उसी को बोलते हैं हत्था, मोटरों के पार्ट्स होता है आदि बनाने में भी होता है। मेलामाइन का जो उपयोग होता है वो मेजों की ऊपरी सतह, बर्निश और फर्श का जो टाइल होता है अपने नीचे देखा होगा बिछाया जाता है उसको, वो टाइल आदि बनाने में होता है। तो उम्मीद करते हैं यहाँ तक अब ये क्वेश्चन हो गया। अब इस पे हम एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है वो बता देंगे, ठीक है। वैसे वो किताब में आंसर दिया हुआ रहता है लेकिन बता देंगे, वो, वो भी काम ही देगा, ठीक है। जो कंपटीशन के अगर वो तैयारी करते हैं तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो video के पेंट करते मिलता है आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।